Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये लेक्चर नंबर इक्कीस है और इससे प्रीवियस वाले लेक्चर में हम लोग बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर किए थे, जैसे कि बीम क्या होता है, बीम का कितना प्रकार होता है, ये सब के बारे में हम लोग दोस्तों डिस्कशन किए थे। अब दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे what is load, load क्या होता है और how many type of load, यह लोड कितने प्रकार का होता है, इसके बारे में दोस्तों हम लोग आज के वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोगों को यह जानना है कि लोड क्या होता है, आखिर लोड होता क्या है। A load is a external force which try to deform a body. मतलब कहने का यह मतलब है दोस्तों कि लोड क्या है, तो लोड एक एक्सटर्नल फोर्स है। एक्सटर्नल फोर्स है मतलब बाह्य बल है, जो कि क्या करता है, जो कि डिफॉर्म the body, मतलब बॉडी को चेंज करता है, उसी को दोस्तों हम लोग बोलते हैं लोड। बेसिकली लोड कहने का मतलब यही है कि लोड एक एक्सटर्नल फोर्स है जो कि बॉडी को डिफॉर्म करता है। अब दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे कि लोड कितने प्रकार का होता है। तो जनरली दोस्तों लोड तीन प्रकार का होता है, point load, uniformly distributed load, uniformly varying load. Point load को ही दोस्तों दूसरा नाम होता है कॉन्सेंट्रेटेड लोड, मतलब पॉइंट लोड को ही दूसरा नाम से जाना जाता है concentrated load. Uniformly distributed load को हम लोग बोल सकते हैं दोस्तों यू डी एल, और यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड को दोस्तों हम लोग बोलते हैं यू वी एल. तो दोस्तों चलिए हम एक एक करके ये सब के बारे में हम लोग जानेंगे कि यह किस किस प्रकार का लोड है और इसे क्या क्या कहा जाए, मतलब इसका क्या क्या परिभाषा है। तो चलिए दोस्तों पहले हम लोग पहला पढ़ते हैं पॉइंट लोड क्या होता है। तो the load which act a particular point is known as point load. Point load दोस्तों कहने का मतलब वो ऐसा है कि वैसा लोड जो किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर पड़े, मतलब किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पर एक्ट करे, उसी को दोस्तों हम लोग बोलते हैं पर पॉइंट लोड। पर्टिकुलर पॉइंट कहने का मतलब क्या है दोस्तों कि किसी भी बीम के, किसी भी बीम, आखिर लोड है तो बीम पर ही पड़ेगा, तो किसी भी बीम के पर्टिकुलर पॉइंट पर एक्ट करे उसी को दोस्तों हम लोग बोलते हैं पॉइंट लोड। जैसा कि दोस्तों फिगर में देख सकते हैं, यह मेरा बीम है, ये रेड वाला से ये सब मेरा बीम है, ये वाला देखिए दोस्तों, ये वाला, ये मेरा पॉइंट ए है, यहाँ पर मेरा पॉइंट बी है, और इससे हम दो गो सपोर्ट दिए हुए, पहला सपोर्ट है, ये मेरा दूसरा सपोर्ट है। और इसका जो किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट देख सकते हैं, जो डब्लू लग रहा है मेरा दोस्तों, ये एक पर्टिकुलर पॉइंट पे लग रहा है, सब जगह नहीं लग रहा है, किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे लग रहा है मेरा डब्लू यह, तो इसी को दोस्तों हम बोलते हैं पॉइंट लोड। तो I hope दोस्तों आपको पॉइंट लोड समझ में आ गया होगा। और हाँ दोस्तों, पॉइंट लोड को हम लोग एक्सप्रेस मतलब लिखते हैं वेट के टर्म में, मतलब इसको एक्सप्रेस की एक्सप्रेस किया जाता है वेट के टर्म में। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों अब हम लोगों को पढ़ना है uniformly distributed load. Uniformly distributed load आखिर होता क्या है? तो the load which act the beam in such a way that each unit length of beam carries same intensity of load is called uniformly distributed load. सबसे पहला बात दोस्तों, तो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड को हम लोग यू डी एल बोलते हैं।
और ये कहता क्या है दोस्तों, तो यह कहता यह है दोस्तों कि किसी भी बीम पे किसी भी बीम पर आ, उस प्रकार से लोड पड़े, मतलब कि किस प्रकार से लोड पड़े दोस्तों, तो उस प्रकार से लोड पड़े जहाँ पर जो आ, जो लोड पड़ रहा है वो सेम इंटेंसिटी का होना चाहिए। मतलब जितना भी लोड उस बीम पर पड़ रहा है वो सेम इंटेंसिटी का होना चाहिए। यह आपको कहता है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, the load which act the beam in such a way that each unit of length, मतलब कि प्रत्येक यूनिट ऑफ लेंथ किसका, तो बीम का बीम का प्रत्येक यूनिट ऑफ लेंथ जो है वो एक्ट कर रहा हो सेम इंटेंसिटी। जैसे देख सकते हैं दोस्तों, ये सेम इंटेंसिटी से एक्ट कर रहा हो उस बीम पर, उसी को दोस्तों हम बोलते हैं यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड। जैसा कि दोस्तों फिगर हम देख सकते हैं, यह मेरा एक बीम है, ये रेड वाले से यह मेरा एक बीम है, और मैं अपना कलर थोड़ा सा चेंज कर लेता हूं दोस्तों। हाँ देखिए दोस्तों, यह मेरा बीम था रेड वाले से, और यह मेरा दो गो सपोर्ट है, जैसा कि पहला सपोर्ट है दोस्तों और यह मेरा दूसरा सपोर्ट है, ठीक है। और देखिए दोस्तों, डिफिनीशन से यह कहा गया है कि सेम इंटेंसिटी का लोड होना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, इतन जहाँ ये वाले पॉइंट पर जिस इंटेंसिटी का लोड पड़ रहा है वही इंटेंसिटी का लोड इस वाले पॉइंट पर भी पड़ रहा है, वही इंटेंसिटी का लोड इस वाले पॉइंट पर भी पड़ रहा है, वही वाले इंटेंसिटी का लोड इस वाले पॉइंट पर पड़ रहा है, और वही वाले इंटेंसिटी का लोड इस पॉइंट पर भी पड़ रहा है। तो मतलब कहने का मतलब यह है दोस्तों कि सारा का सारा जो लोड उस बीम पर पड़ रहा है वो सेम सेम इंटेंसिटी का है। और पॉइंट ए से पॉइंट बी का जो दोस्तों लेंथ होता है वो एल है मेरा। तो इसको दोस्तों एक्सप्रेस किया जाता है वेट पर यूनिट लेंथ। इसको एक्सप्रेस करने का क्या तरीका है दोस्तों, तो वेट पर लेंथ से हम इसको एक्सप्रेस करते हैं। हाँ दोस्तों, अब हम इसको एक एग्जांपल के समझाते हैं जिससे आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं आप, इस वाले फिगर पे ध्यान दीजिएगा, ये वाले पर देखिए दोस्तों, इसमें एक पॉइंट ए है, पॉइंट बी है, जिसको हम पहला सपोर्ट दिए हुए, ये मेरा दूसरा सपोर्ट है, ठीक है। और इस पर भी दोस्तों सेम इंटेंसिटी का हम लोड दे रहे हैं इस बीम पर। कौन से वाले बीम पर दोस्तों, तो इस वाले बीम पर हम सेम इंटेंसिटी का लोड दे रहे हैं। और जो इंटेंसिटी का जो दोस्तों लोड जो पड़ रहा है वेट पर यूनिट लेंथ, वो कितना है दोस्तों, तो दस किलो न्यूटन इंटू मीटर, मतलब कि दस किलो न्यूटन इंटू मीटर का हम सेम इंटेंसिटी का लोड उस बीम पर दे रहे हैं। और लेंथ दोस्तों कितना है उस बीम का, तो तीन मीटर का मेरा आ, क्या है दोस्तों लेंथ है। अब दोस्तों हम टोटल लोड ऑफ यूडीएल निकालें, मतलब जो यूडीएल है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, इसका हम टोटल निकालें तो कितना आना चाहिए दोस्तों, तो ये जो जितना रहता है दस किलो न्यूटन, उसको हम भाग दे, गुना कर देते हैं तीन मीटर से, मतलब कि ये जो दस है इसको हम गुना कर देते हैं इस वाले तीन से, तो आपको आ जाता है दोस्तों कितना, तो तीस आ जाएगा। जैसे देख सकते हैं ये दस किलो न्यूटन इंटू थ्री है, तो मेरा आ जाएगा कितना दोस्तों, ये मेरा तीस किलो न्यूटन आ गया।
अब दोस्तों जो total load of U D L is at mid point of the length of U D L, मतलब जो टोटल लोड आता है ना दोस्तों वो किस वाले पॉइंट पर एक्ट करता है, तो वो मिड पॉइंट पर एक्ट करता है। मतलब कि ये जो मेरा फिगर है इसका मिड पॉइंट पर ये एक्ट करेगा मेरा लोड जो तीस किलो न्यूटन आया है। और अगर दोस्तों हम जो यू डी एल है उसको अगर हम पॉइंट लोड में कन्वर्ट करें तो मेरा कैसा आना चाहिए दोस्तों, तो देखिए दोस्तों हम बताए थे कि जो लोड आया टोटल दोस्तों वो सेंटर पर एक्ट करेगा। तो देखिए दोस्तों ये डब्ल्यू बराबर मेरा तीस किलोमीटर आ गया, ये सेंटर पर एक्ट कर रहा है। पॉइंट लोड पर भी कितना आ जाएगा दोस्तों, तो एल बाई टू हो जाएगा, क्योंकि टोटल जो लेंथ मेरा था दोस्तों वो एल है और एल है और इसको ये तो मिड पॉइंट पर दोस्तों एक्ट कर रहा है, तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों, ये एल बाई टू हो जाएगा यहाँ से, और यहाँ से भी एल बाई टू हो जाएगा। यानी कि जो मेरा तीन मीटर था वो हो जाएगा वन पॉइंट फाइव मीटर, यह हो जाएगा वन पॉइंट फाइव मीटर। यह दोस्तों आपको कन्वर्ट होगा किसमें, ये आपका होगा कन्वर्ट आपका पॉइंट लोड में। मतलब कि यू डी एल को अगर आपको पॉइंट लोड में कन्वर्ट करना हो तो दोस्तों आप कुछ नहीं करना, आपको सिंपली जो जितना भी इंटेंसिटी सा आपका जो लोड उस बीम पर पड़ रहा है उसको गुना कर दीजिए बीम के लेंथ से, और जितना आएगा दोस्तों आपका आंसर वो हो जाएगा दोस्तों वो वो वाला आपको पुट कर दीजिए किसमें, इस वाले फिगर में। और वो फिगर में कहाँ पर पुट होगा दोस्तों, तो the mid point, मतलब कि मिड पॉइंट पर आपको वो वाला जितना भी लोड आया उसको आप पुट कर दीजिए और वहाँ से आपको दोस्तों आ जाएगा आपका पॉइंट लोड। तो I hope दोस्तों आपको ये वाले आ, समझ में आ गया होगा अच्छे से। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग लास्ट पढ़ते हैं जो कि मेरा आज का लास्ट है, यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड, जिसको दोस्तों हम लोग बोलते हैं U V L. यह दोस्तों क्या कहता ना है कि the load which act at the beam in such a way that the rate of loading per unit length uniformly varying load is called uniformly varying load। कहने का मतलब यह दोस्तों आ, कि वैसा लोड जो किसी भी बीम पर पड़े ना दोस्तों तो वो सेम नहीं रहना चाहिए, वो वेरी करते मतलब वेरी करते रहना चाहिए। जैसे कि दोस्तों फिगर हम देख सकते हैं, ये मेरा जो बीम है ये वाला, इस पर जितना भी लोड पड़ रहा है दोस्तों, देखिए ये पहला लोड मेरा पड़ रहा है, ये कुछ अलग ही लोड पड़ रहा है, उससे फिर कम लोड पड़ रहा है दोस्तों, फिर उससे भी कम लोड पड़ रहा है दोस्तों, फिर इस उससे भी कम पड़ रहा है। फिर देख दे, देख सकते हैं दोस्तों कि ये मेरा हर बार जो लोड है वह बदल रहा है, मतलब कि वेरी कर रहा है। तो डिफिनेशन से भी यही कहा है कि वेरी करना चाहिए, मतलब कि जो लोडिंग पर यूनिट जो है लेंथ वो यूनिफॉर्मली वेरी करित रहना चाहिए, मतलब कि एक समान रूप से वेरी करना चाहिए। तो उसी को दोस्तों हम लोग बोलते हैं यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड। और इसको एक्सप्रेस किया जाता है किसमें दोस्तों, वेट पर यूनिट लेंथ में इसको एक्सप्रेस किया जाता है। तो एक तो एग्जांपल से समझते हैं दोस्तों कि अगर आपको U V L मतलब कि यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड को अगर आपको कन्वर्ट करना पड़े पॉइंट लोड में तो आप कैसे करिएगा। तो आपको दोस्तों सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, आपको जितना भी ये वाला जितना भी रहता है इधर वाला, इसको आपको गुना करना रहता है इस वाले से, और उसके साथ गुना करना रहता है वन बाई टू से भी। तो जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं ये मेरा जो टोटल है ये मेरा बारह किलो न्यूटन का है और इसका जो टोटल लेंथ है वो मेरा छः मीटर का है।
तो total load total load of U V L कितना आएगा दोस्तों, तो one by two into six into height. जैसे देख सकते हैं ये मेरा एक ट्रायंगल बन रहा है कि नहीं बन रहा है दोस्तों, ये मेरा एक ट्रायंगल बन रहा है। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है दोस्तों, one by two base into height. तो मेरा बेस कितना है तो सिक्स मीटर ये मेरा बेस है, और यहाँ पर हाइट कितना है दोस्तों, तो ये मेरा बारह किलो न्यूटन ये मेरा हाइट है। तो यहाँ पर से हम दोस्तों one by two into base into heights लगा दिए फार्मूला, और यहाँ से हम इसको सॉल्व किए तो मेरा कितना आ गया डब्ल्यू बराबर छत्तीस किलो न्यूटन। ये क्या आया है दोस्तों, तो total load of U B L, मतलब इस यू बी एल पर जितना भी लोड पड़ रहा है वो कितना है दोस्तों, तो वह छत्तीस किलो न्यूटन है। इसी को अगर हम कन्वर्ट करेंगे दोस्तों तो आ, उससे पहले दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट यह है कि total load of U B L is act at two L by three, मतलब कि जो टोटल लोड आया है छत्तीस किलो न्यूटन ये एक्ट करेगा पॉइंट ए से। अगर आप पॉइंट ए से इसका पोजीशन फाइंड करना चाहते हैं तो कितना पर आएगा दोस्तों, तो टू एल बाई थ्री पर आएगा। वही अगर आप पॉइंट बी से इसका पोजीशन निकालना चाहते हैं तो कितना आएगा दोस्तों, ये एल बाई थ्री पर एक्ट करेगा। अगर आप पॉइंट ए से पोजीशन निकालना चाहते हैं तो टू एल बाई थ्री, और अगर आप पॉइंट बी से पोजीशन निकालना चाहते हैं तो एल बाई थ्री, यह आपको एक्ट करेगा जो टोटल लोड आया है यू बी एल का। अब दोस्तों अगर if U B L is change into the point load, अगर यू बी एल को अगर हम चेंज कर दें पॉइंट लोड में तब कैसा फिगर बनेगा दोस्तों, तब देखिए दोस्तों ये ऐसा फिगर बनेगा। मतलब कि देखिए हम पॉइंट ए से निकाले तो पॉइंट ए से कितना आता है दोस्तों, तो टू एल बाई थ्री। यहाँ देख सकते हैं कि टू एल बाई थ्री यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना होता है दोस्तों, तो टू एल बाई थ्री है मेरे यहाँ से यहाँ तक, और हमको यहाँ पर ही एक्ट करेगा क्योंकि यहाँ बोला है कि टोटल लोड ऑफ जो यू बी एल होता है वह एक्ट करेगा two L by three point A से, तो हम पॉइंट ए से टू एल बाई थ्री की दूरी पर हम इसको एक्ट करवा दिए हैं। और पॉइंट बी से बोला है दोस्तों एल बाई थ्री, तो हम पॉइंट बी से दोस्तों यहाँ पर एल बाई थ्री मेरा यह पॉइंट बी से एक्ट कर रहा है, तो हम पॉइंट बी से इसको एल बाई थ्री डिस्टेंस पर हम इसको एक्ट करवा दिए। और ये मेरा टोटल कितना दोस्तों, तो सिक्स मीटर का है मेरा दोस्तों कुछ है तो लेंथ है। और टू एल बाई थ्री को अगर हम सॉल्व करेंगे तो एल का वैल्यू कितना है दोस्तों, सिक्स है, तो छः इंटू टू हो जाएगा ट्वेल्व, और जिसको हम डिवाइड करेंगे थ्री से तो आ जाएगा कितना दोस्तों, फोर मीटर। और इसको एल बाई थ्री है तो मेरा यह सिक्स है, और हम इसको डिवाइड करेंगे थ्री से तो मेरा आ जाएगा टू मीटर। तो यह दोस्तों आपको कन्वर्ट हो जाएगा पॉइंट लोड में। मतलब इसको पॉइंट लोड में कन्वर्ट करने के लिए आपको बेसिकली क्या करना है, तो आपको एरिया ऑफ जो ट्रायंगल होता है उसको वाला फार्मूला पे पुट करना है, और जो आंसर आएगा उसको अगर आप पॉइंट ए से पोजीशन फाइंड करना चाहते हैं तो टू एल बाई थ्री, अगर आप पॉइंट बी से पोजीशन फाइंड करना चाहते हैं तो एल बाई थ्री, उसको माध्यम से आप इसको पॉइंट लोड आपको निकाल सकते हैं। तो यह बेसिकली आपका यह यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड आपका भी यह कंप्लीट हो गया है। तो बस दोस्तों फिलहाल की इस वाले वीडियो में यहीं तक, फिर मिलेंगे दोस्तों अगले वाले वीडियो में। अगर ये वीडियो सीरीज आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है तो शेयर करना ना भूले। तो मिलके दोस्तों अगले क्लास में, तब तक के लिए देखते रहे इस वीडियो सीरीज को। धन्यवाद।
I'm invisible.